तो हेलो दोस्तों, एक बार फिर से एक नई video में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की video का जो टॉपिक है हमारा वो है कार्ड डिटेल not fund. दोस्तों आपका कार्ड डिटेल not fund क्यों शो करता है, मैं आपको इस video में यही बताने वाला हूं। दोस्तों इससे पहले मैंने एक video बनाया था bank of Baroda की इंटरनेट बैंकिंग को कैसे चालू करते हैं एंड उसे कैसे रजिस्टर करते हैं। दोस्तों इस video को देखने के बाद मेरे पास कई सारी कमेंट्स आई कि सर हमारा जो कार्ड डिटेल है वो not fund show हो रहा है, तो आखिर ये card detail not fund show क्यों होता है, इसी टॉपिक पे आज की video में बात करने वाला हूं और आपकी ये जो प्रॉब्लम है वो बिल्कुल ही दूर करने वाला हूं। आपको इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है सब कुछ मैं आपको लाइव करके दिखाऊंगा। तो जैसा कि आपने डिस्प्ले पर देख सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग सर्विस लेने के लिए आपको एक इस तरीके का पेज देखने को मिलता होगा। यहाँ आप अपना कार्ड नंबर डालते होंगे, यहाँ आप अपने कार्ड की एक्सपायरी डेट डालते होंगे और यहाँ आप अपना एटीएम पिन डालते होंगे। इस कैप्चे को आपको यहाँ एंटर करना होता है जो आप करते होंगे। उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना होता होगा, आप यहाँ क्लिक करते होंगे, ठीक है। दोस्तों क्लिक करने के बाद जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं debit card detail not fund, यानी कि आपको भी यही मैसेज शो होता होगा और आपको ऐसा लगता होगा कि शायद हमारे कार्ड में कोई कमी है। दोस्तों आपके कार्ड में कोई कमी नहीं है, ये बिल्कुल कॉमन इशू है, इसको आप आराम से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो इस video में आपको कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कैसे आपको ठीक करना है। अगर आपका debit card detail not fund दिखा रहा है तो ऐसा नहीं है कि आप इंटरनेट बैंकिंग सर्विस को नहीं ले सकते। अगर आपका कार्ड डिटेल not fund दिखा रहा है तो कई सारी ऐसी सर्विसें हैं जिसको आप एक्सेप्ट नहीं कर सकते। जैसे कि आपको ऑनलाइन किसी को पेमेंट करना हो अपने कार्ड के थ्रू तो वो आप नहीं कर पाएंगे। अगर आपको ऑनलाइन किसी की पेमेंट करना हो, जैसे कि ऑनलाइन किसी की फ़ीस काटना हो, जैसे कि आपको श्रमिक कार्ड रिन्यूअल करना हो या बिल पेमेंट करना हो, मान लीजिए आपको ऑनलाइन शॉपिंग करना है, ऑनलाइन शॉपिंग करते समय आपको उसका बिल पे करना हो तो आप वो भी नहीं कर सकते, क्योंकि दोस्तों आपके कार्ड पर एक सेटिंग है जो कि ऑफ है। दोस्तों यहाँ मैं आपके लिए एक जानकारी और देना चाहूँगा जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं debit card detail not fund, अगर आपके डेबिट कार्ड पर एक इस तरीके का error massage शो हो रहा है, इसका मतलब दोस्तों साफ होता है आपके पास जो डेबिट कार्ड है उस पर सिर्फ दो ही सर्विस एक्टिव हैं, बाकी की जो सर्विसें हैं वो इनएक्टिव हैं, ठीक है। अब दो सर्विस कौन सी एक्टिव है वो मैं आपको बता देता हूँ। एक तो आप अपने एटीएम कार्ड से पैसे विड्रॉ कर सकते हैं, दूसरा आप ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं। ऑनलाइन शॉपिंग आप किसी मार्केट में जाएंगे और जब आप मार्केट में जाएंगे वहाँ आप शॉपिंग करेंगे तो शॉपिंग करते समय आपके कार्ड को स्वैप किया जाता है तो वो शॉपिंग आप कर सकते हैं। दुकानदार के पास जाकर आप अपना कार्ड स्वैप कर सकते हैं, उससे आप पेमेंट पे कर सकते हैं, ठीक है। बाकी की जो सर्विस हैं आपकी ऑनलाइन वाली वो सारी ऑफ हैं, सिर्फ दो ही सर्विसें आपकी इनेबल हैं, ठीक है। अगर दोस्तों आप इंटरनेट बैंकिंग लेना चाहते हैं, इंटरनेट बैंकिंग के लिए आप रजिस्टर कर रहे हैं और रजिस्टर करते समय आपके सामने एक ऐसा मैसेज शो हो जाता है। तो दोस्तों आपको इस video को एंड तक देख लेना है। इस video को देखने के बाद ये जो आप प्रॉब्लम देख रहे हैं, ये प्रॉब्लम आपके सामने फिर कभी नहीं आएगी। तो चलिए दोस्तों video के लिए शुरू करते हैं। दोस्तों video शुरू करने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, जिससे हमारी आने वाली नेक्स्ट video का नोटिफिकेशन आपको अपने डिस्प्ले पर मिल सके। तो चलिए video को शुरू करते हैं। दोस्तों इंटरनेट बैंकिंग सर्विसेज रजिस्टर करते समय या ऑनलाइन किसी भी ट्रांजैक्शन को करते समय अगर आपके सामने एक इस तरीके का मैसेज शो होता है, debit card detail not fund, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आपके पास इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए तीन विकल्प होते हैं। पहला विकल्प होता है आप घर बैठे कर सकते हैं। अगर आप bank of Baroda का बी ओ वर्ड एप्लीकेशन को यूज करते हैं या इस्तेमाल करते हैं तो आप घर बैठे ही इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों दूसरा विकल्प होता है इंटरनेट बैंकिंग। दोस्तों अगर आप इंटरनेट बैंकिंग पहले से यूज करते हैं तो आप इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से भी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप इंटरनेट बैंकिंग को इस्तेमाल नहीं करते, बी ओ वर्ड एप्लीकेशन को भी यूज नहीं करते, तो आपके पास तीसरा विकल्प होता है आप अपनी ब्रांच जाकर इस सर्विसेज को ऑन करा सकते हैं। दोस्तों मैं आज की video में आपको बताने वाला हूं, अगर आप bank of Baroda का बी ओ वर्ड एप्लीकेशन को यूज करते हैं तो बी ओ वर्ड एप्लीकेशन से आप घर बैठे इस सर्विसेज को ऑन कर सकते हैं और काफ़ी आसान तरीके से। तो सब कुछ मैं आपको step by step बताने वाला हूँ। video अगर आपको मेरी पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक जरूर कर देना और अपने दोस्तों में शेयर कर देना। तो चलिए हम video को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको अपना बी ओ वर्ड एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो चलिए मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। bank of Baroda का जो मेरा एप्लीकेशन है बी ओ वर्ड, उसको मैंने ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद दोस्तों हमारे पास जो error massage देखने को मिल रहा है कार्ड डिटेल not fund, उसको कैसे हमें सही करना है, उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है, उसके लिए दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा कार्ड वाला। सिंपल आपको यहाँ क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों क्लिक करने के बाद कई सारे ऑप्शन यहाँ आपको देखने को मिल जाएंगे, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं manage debit card, debit card request, re issue debit card, set debit card pin, debit card hot listing, ये सारे ऑप्शन आपको यहाँ कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है। आपको क्या करना है, फर्स्ट में एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा मैनेज Debit Card वाला, ठीक है। सिंपल आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ क्लिक कर लेना। तो चलिए मैं यहाँ क्लिक कर लेता हूँ। अब दोस्तों क्लिक करने के बाद आपका कार्ड कौन सा है वो आप यहाँ देख सकते हैं, रुपे कार्ड है या फिर वीज़ा कार्ड है, वो आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। और यहाँ आपको अपना अकाउंट नंबर देखने को मिल जाएगा, आपका कार्ड का जो नंबर है वो आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। इनको मैंने ब्लर कर दिया है सिक्योरिटी पर्पज़ से, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आप यहाँ बीच में देख सकते हैं मैनेज कैंसिल, सिंपल आपको यहाँ क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ क्लिक कर देता हूँ। अब दोस्तों क्लिक करने के बाद जैसा कि आप यहाँ डिस्प्ले पर देख सकते हैं एक नया पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा इस तरीके का, और आपका कार्ड का जो नंबर है वो आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। सिक्योरिटी पर्पज़ से मैंने इसके लिए ब्लर कर दिया है।
जैसा कि दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं एटीएम कार्ड, तो एटीएम कार्ड का जो सर्विस है वो आपकी ऑन है और आप यहाँ देख सकते हैं point of sale, point of sale जो कि मैं आपको बता चुका हूँ, आप मार्केट से जाके कहीं से भी शॉपिंग कर सकते हैं, मशीन द्वारा स्वैप करके आप अपने डेबिट कार्ड को पेमेंट को कर सकते हैं। ये दो सर्विसें आपके डेबिट कार्ड पर इसी तरीके की ऑन होंगी। और आप यहाँ देखेंगे ऑनलाइन ई कॉमर्स ट्रांजैक्शन, ठीक है, तो अगर आप यहाँ देखेंगे तो ये ऑफ है। आपके पास जो डेबिट कार्ड है आपकी सर्विस भी ये ऑफ ही होगी, इसीलिए आप इंटरनेट बैंकिंग सर्विसेज को नहीं ले सकते, ऑनलाइन किसी भी ट्रांजैक्शन को नहीं कर सकते। दोस्तों ये ऑफ कब होती है? दोस्तों पहले क्या होता था, जब हमारा एटीएम कार्ड बन के आता था तो ये सर्विस ऑलरेडी पहले से ही ऑन होती थी, लेकिन दोस्तों सिक्योरिटी पर्पज से ये सर्विस ऑलरेडी अब बंद आती हैं, तो इसे आप खुद ऑन कर सकते हैं या अपनी ब्रांच से करा सकते हैं, ठीक है। ये वैसे अच्छी बात है, ऑफ आती है, आप अपने हिसाब से इसे कभी भी ऑन कर सकते हैं, कभी भी ऑफ कर सकते हैं। दोस्तों आपको क्या करना है, इस सर्विस को यहाँ से ऑन कर देना, ठीक है। अब ऑन करने के बाद आपके पास जो error massage देखने को मिल रहा था debit card detail not fund, वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब आप अपने डेबिट कार्ड से ऑनलाइन किसी भी सर्विस को अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन कोई भी सर्विस को आप ले सकते हैं। आप इंटरनेट बैंकिंग लेना चाहते हैं तो वो भी आप ले सकते हैं, ऑनलाइन बिल पेमेंट करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं, ऑनलाइन शॉपिंग करना चाहते हैं वो भी आप कर सकते हैं, ऑनलाइन चालान पे करना चाहते हैं वो भी आप कर सकते हैं, ऑनलाइन जितने भी काम होते हैं सारे आप कर सकते हैं। अब आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली, ठीक है। अब आपको करना क्या है, थोड़ा सा नीचे आ जाना है, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं प्रोसीड, प्रोसीड वाला बटन आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं ट्रांजैक्शन पिन, अब दोस्तों यहाँ आपको सिर्फ ट्रांजैक्शन पिन अपना डाल देना है। तो चलिए मैं अपना ट्रांजैक्शन पिन डाल देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ मैंने अपना ट्रांजैक्शन पिन एंटर कर दिया। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं debit card channel permission has been updated successful, यहाँ से ओके कर देना है। और जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं हमारे पास एक bank of Baroda की तरफ से मैसेज भी आ चुका है। तो video आपको ये कैसी लगी प्लीज़ मुझे comment करके ज़रूर बताना। अगर आपको ये video पसंद आई है तो प्लीज़ video को लाइक कर देना। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। इसी तरीके की कंटेंट की video देखने के लिए आपको हमारे चैनल पर बने रहना है। दोस्तों मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट किसी अच्छे टॉपिक पे, तब तक के लिए ओके बाय, अपना ख्याल रखना, thank you.